Hello everyone, today we will talk about osteoarthritis. Osteoarthritis is a degenerative joint disease, जिसके अंदर आपके major joints जो होते हैं, वो सफ़र करते हैं. Due to osteoarthritis, आपके major joints में degenerative changes होने की वज़े से वहाँ पे stiffness, joint pain और inflammation हो जाती हैं. और यह mostly 40 year की age के बाद देखने को जादा मिलती हैं. Osteoarthritis में में हम दो categories में divide करते हैं, primary osteoarthritis और secondary osteoarthritis. जो primary osteoarthritis होता है, उसका कारण जो होता है, वो generalized होता है और secondary osteoarthritis उसको कहा जाता है, जिसका हमें cause पता हो. जैसे कि previous trauma history हो, तब किसी joint में osteoarthritis, degenerative changes अगर होनी शुरू हो जाए, तो उसको हम secondary osteoarthritis कहते हैं. इसमें जो हमारी joint के अंदर articular cartilage होता है, जो के joint की smooth movement करने में help करता है, उसमें degenerative changes हो जाते हैं, due to age, due to diaper changes, due to improper use of joints और unwholesome अगर आप footwear पहनते हैं, उसकी वजह से आपके changes हो जाती हैं, जो के osteoarthritis को trigger कर देता है. अगर इसके symptoms की बाद करें, तो symptoms में mostly patient को joints में pain रहती है, swelling कहती है, stiffness रहती है, और walk करते हुए वहां से कट-कट की आवाज आती, जिसको हम crappitus कहते हैं. तो अगर stiffness जो है, वो prolonged period of inactivity के बाद बढ़ जाती है, और morning के time में stiffness ज्यादा रहती है, और after थोड़ी सी moment के बाद ही, जो stiffness है, वो खतम हो जाती है. Pain जो होती है, वो with activity increase होती है, और rest के साथ pain जो होती है, वो ठीक हो जाती है. बॉडी की जो distal joints होते हैं, उनके उपर notes, बोनी growths आ जाती है, और mostly जो metafarpal joint होता है, जो अमारी थम का base होता है, वहाँ पर pain रहनी शुड़ हो जाती, जिसकी वज़ए से उस joint के moment में problem आती है, और moment में problem होनी की वज़ए से, जिस भी hand में ये problem आ रही होती है, उसमें work capacity जो होती है, वो कम हो जाती है, और दूसरा रहता है कि इसमें x-ray के अंदर अगर हम check करते हैं, तो bone में osteophytes बन जाते हैं, बोनी spurs बन जाते हैं, जिसकी वज़ए से बहाँ पर आसपास के tissues में injury होती है, और inflammation होती है, अब बात अगर इसकी treatment की करें, तो allopathic में mostly इसका कोई भी treatment में है, there is no cure for osteoarthritis in allopathic medicine, mostly हो लोग paracetamol, non-steroidal anti-inflammatory drugs, sterides और intra-articular injections लगाते हैं, जबकि steride के injection से, जो cartilage damage है, वो और भी ज्यादा बढ़ सकता है, और स्टोराइट से बिलकुल भी help नहीं करते हैं, और in fact pain killers जो होते हैं, वो कोई भी help के नहीं होते, because उनका जो effect होता है, वो short term होता है, और permanent नहीं होता है, जिसे और भी बहुत सारी problems आपने शुरू हो जाती हैं, अब अगर हम ayurvedic treatment की बात करें, ayurvedic treatment में इसमें step by step चीज़े होती हैं, इसमें पहले हम oilation करते हैं, oilation में mostly इसको एक medicated oils के साथ joints को oil दिया चाता है, massage की जाती हैं जिसको हम स्निहन कहते हैं, और उसके बाद उसमें regulation of आपकी diet और आपका lifestyle भी इसमें help करता है, और साथ में इसमें हमारा mild bio purification की जाती है, fermentation की जाती है, anima दिया जाता है, panch karma treatments इसमें की जाती है, medications, oral medications के साथ, fermentation में इसमें mostly medicated leads के साथ इसको fermentation दी जाती है, जैसे राश्णा के leads के साथ, arrond के leads के साथ इसको fermentation की जाती है, फर्मेंटेशन में अगर आपके जॉइंट में स्वैलिन है पेहिंट है तो पत्र पिंड स्वेद किया जाता है और 16 रस्टिक फर्मेंटेशन तक की जाती है जब आपकी मसल वेस्टेज होती है वहां की जो मसल है वो वीक हो जाती है और बॉन के अंदर degenerative जो changes हैं बहुत ही ज़ादा बढ़ जाती तो 46 पत्र पिंड़ स्वेट किया जाता है आयरुवेट में इसके अंदर bandage use करने का विधान बताए गया है bandage से वहां के joints को हम वात नाशक जो herbs होती हैं उनके leaves के साथ हम उसको अच्छे से बान देते हैं जिससे के वहां पे जो accumulated वात होती है वो joint पे swelling नहीं आने देती है और जो इसमें use किया जाता है पुल्टीस का use किया जाता है और इसमें अगनी कर्म भी करते हैं आयरुवेदा में परेंट स्रेक बहुत ही कम होता है ना के बराबर होता है और इसमें में ही exercises बदाईत आती है exercise जो है वो आपकी osteoarthritis को होने से बचा सकता है और अगर आपको वो गई है तो उसको ठीक करने में help करता है आपको करना कहा है आपको अपने ankle joint के साथ sand bag जो है वो आपने बाद लेने है और आपने chair के उपर बैठ कर अपने joint को extension movement में करने है ऐसा आपने 15-20 times आपने करना है और 15-20 times अगर आप single time में करते हो तो आपकी joints जो है वो strong हो जाते है वहां के आसपास की cartilages जो है वो strong हो जाती है muscles strong हो जाती है और gradually day by day आपको उन sand bag के आपको weight को आपको बढ़ाना होता है और दूसरा इसमे precautions आपको रखनी होती है कि आप अपने जो joint है उसको आप proper use करें उसको over use ना करें running आप ना करें ज्यादा stairs आप ना चड़ें और आप squatting position में ज्यादा देर ना रहें ज्यादा देर खड़े ना रहें और ज्यादा देर आप किसी भी position में अगर रहेंगे तो वहां का जो joint है वो damage होने के chances बहुत ज्यादा हो जाते हैं इस पर ऐसे हम आयरवेदा में पंच कर्मा treatment से, lifestyle changes से, diet changes से और oral medications जैसे के पॉपिलाक्स Google, अमरितारी Google, सहिनात Google, महा लोगराज Google, according to patient की constitution, according to patient के human care, उसकी oral medication हम decide करते हैं जिसके basis पर और और आपको किसी भी तरह के pain killer लेने की जुरूरत नहीं पड़ती है और degenerative changes है उनको हम modify कर सकते हैं और आपके lifestyle को modify कर सकते हैं जो भी patient osteoarthritis या गुटनों की दर्द, जोडों के दर्द से परेशान हैं उनको ayurvedic treatment से definitely उनको benefit होगा और अगर आप इसके बारे में और जानकारी जानना चाहते हैं तो आप मुझे call कर सकते हैं मेरे number 94174-32520 के उपर या आप विजिट कर सकते हैं हमारी website के उपर या आप appointment ले सकते हैं हमारे पंच कर्मा सेंटर के उपर विजिट करने के लिए thank you so much